आगरा में एक शर्मनाक मामला सामने आया संजे पैलिस अवद बैंकित हॉल के पास वाश रूम में युवतियों की आपत्ती जनक फोटो खीचने वाला शातिर युवा थाना हरीपरवत पुलिस के चुंगल चे भाग निकला इस पर पीडित युवतियों ने ठाना हरीपरवत में जम कर हंगामा किया इस दौरान एक युवतियों ने बताया कि विकास नाम का यह युवा पिछले कई दिनों से संजे पैलिस में विबिन्न कमपोनियों और शोरूम पर सर्विस करने वाली युवतियों पर फफतिया कसता था आज जब हद हो गई जब इसने वाश रूम में चिपकर युवतियों की आपतिजनिक फोटो मोबाईल में खीच लिए ठाना हरीपरवत में SPCT, ASP के भी कारियल है यहां हर वक्त भारी पुलिस बल तैनात रहता है इसके बावजूद शाटिर युवा पुलिस की आखों में मेच जोग कर भाग गया यह एक गंबीर मामला है यहां पर हम चार पांच लडगी थी और लगी है चली गई है वो फिकिन शाधी पार्टी में जाना था तो इसलिए वो चली है लेकिन वो कल आई सकी है यहां के पुलिस वाले कुछ करते ही नहीं है पुलिस वालों ने क्या जिया इतने सारी पुलिस होने के बहुजूद वो लड़का भागा है पताईए वो लड़का पहले भी देखा था उसकी हरकते पहले भी बताई गई है अरीपजा साने में कई वार्टी निकाए गई है तब भी कोई सेफटी नहीं है लड़कीों के लिए क्या सेफटी है इस पुलिस थाने में कुछ भी नहीं है मैं ये कहना चाहती हूँ आज हमारे साथ यह घटना हुए तब भी पुलिस वालों ने हमने उससे कैसे भी करके पकड़के यहां थाने में रखा लेकिन पूरी पुलिस के सामने वो लड़का यहां से भागा है आप बताइए अब क्या करना चाहिए मैं चाहती हूँ आगे की कारवाई करें उस लड़के को सक्त से सक्त यहां सजा मिलनी चाहिए हमारे साथ घटना हुई कि हम बॉश्रूम जाते हैं बॉश्रूम में वो चुपकर बीडियो बनाता है बीडियो फोटो बनाकर क्लिक कर और उसे मैंने पकड़ा भी था और दक्का देकर भागा था और इस वाई से हमने नीचे भी उसे पकड़के लेकर आए और यहां पुल अबे लोग लेकर आये थे इसको और फिर भी पुलिस के वासे वा भागाया जी यहां कोई सुनभाई होई नहीं दीए